नमस्कार आप देखे रहें कैबिनेट मंत्री बिजेश पाठक का डेवलमेंट में सड़क, सड़क, पानी, बिजली, स्कूल, अस्पताल जो सभी परमुकविसे हैं बहुत अच्छा काम हुआ है सड़कों में आप देख रहे हैं उत्तर परदेश में सड़कों का जाल बिचा है सड़कें कड़ा मुक्तु ही है बिजली की जो त्राहे त्राहे पूरे परदेश में मची थी हमने बिजली सब को बराबर दिया है और लगभग जरूरत से भी अधिक बिजली गाओं को हम दे रहे हैं जाने के लिए इसके लावा पिछ पहले हैं लग तो जाते थे लेकिन रिपेरिंग का अधिकार ग्राम पंचायतों को नहीं था मानि मख्वंती जी ने ग्राम पंचायत इस तरफी ही सभी हैंट पंप को ठीक कराने के भी निर्देश दियों इसके अलावा जो बेसिक परिवर्तन हमारे मानी मक्हंती जी के निर्देट यानु अध्य ने किया हैं कोई बी ऐसा भीवाग नहीं कोई ऐसा च॥ित नंग काम ने हूँ मैं उतर प्रदेश के आम जन्मारस का आभार फ्रकर करता हूं कि उनकी आचिरवाद की वदलत बारतियांतापार्टी की सरकार निवेश लाने के लिए बहुत कोशिश है आपकी सरकार कर रही है। निवेश लाने के लिए बहुत कर रही है। कहा कि बहुत अच्छा काम हुआ है। अगर कैबिनेट मती जैप्रताप सिंग की बात करें। उन्होंने क्या कहा है इस कारेकाल की बारे में सुनते हैं। ये ढ़ाई साल उत्तरपदेश की सरकार के लिहाद से उत्तरपदेश की जनता के लिहाद से कैसा रहा। इस पर बात्चित करने के लिए हमारे साथ उत्तरपदेश के स्वास्तमंत्री जैप्रताप सिंग जी है। सिंग साब ढ़ाई साल पूरे होने जा रहे हैं यानि कि आपने आधा जो कारेकाल है अपना वो निकाल लिया। कैसा है ये आधा समय जो बीता हुआ समय है क्या बताएंगे। उस भिन्यता को अलग रखते हुए और सरकार के उपर पूरी अकाउंटबिलिटी को ध्यान में रखते हुए आधानिया मुक्वंति जी ने अपना पूरा प्रोग्राम बनाया और सीधा हम लोग ने जो काम के इन सरकार से जुड़े हुए बहुत सारे काम थे योजनाय थे जिनको हमको गाउं में पूरा करना थे वहां हमने पूरा करना चुरू किर दिया तो स्वास्त को लेकर आपकी सरकार और विशेश रुप से आपका क्या एफट रहेगा आने वाले समय में स्वास्विभाग में तो पहले भी सबको जानकारी था और आज भी जानकारी है कि 18,000 डॉक्टरों की पद है और वर्त्मान में हमाँ पर लगभग 11,000 डॉक्टर कार रहे थे और जैसा आपने बताया कि हम कोशिश यह कर रहे हैं कि रूरल एरियाज के लोगों को CHC पिएसी तक ही रोग दे उनको हम डिस्टिक हॉस्पिटल तक आने ही नहीं दे तो आपको लगता है कि इस स्ट्रक्चरल बिल्डप में निवेश की भी ज़रुत पड़ेगी प्राइवे एसे महेंगे मशीने हैं CT स्कैन जैसे इनको प्राइविट पार्टर्शिप पॉलिसी के अंतरगत इनको अपना CT स्कैन कम से कम जनपर में एक डिस्टिक हॉस्पिटल में एक CT स्कैन या आगे चलके अगर डिजिटिल एक्स्ट्रे जो बहुत मॉटन टाइप के हैं या और भ परजन रोशन के साथ हमित कुमार सिंग जनतंत्र टीवी लखनव देखिए योगी सरकार के 25 साल पर ये रपोर्टर अज उत्तर प्रदेश की योगी आधितनाद सरकार अपना आधा कारेकाल पूरा कर चुकी है सूबे के मुख्यमंतरी योगी आधितनाद ने 19 मार्ज 2017 को कारेबहार समाला तो इसके बाद आज प्रेज कॉन्फरेंस कर CM योगी ने कहा कि सूबे के विकासकारियों को मुख्य एजंडा बना कर सरकार ने एक टीम की तरह काम किया है और इसका नतीजा है कि आज उत्तरप्रदेश को लेकर लोगों का पर्शेप्शन पूरी तरह से उत्ता है CM योगी ने कहा कि ये बड़ी काम्याबी है कि हम उत्तरप्रदेश का चेहरा बदलने में काम्याब हुए है और आने वाले समय में इसमें और भी निखार लाने का प्रियास किया जाएगा मैं सबसे पहले आभारी हूँ आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का जिनके योग्य मार्क दरसन में आज उत्तरप्रदेश सरकार अपने धाई वर्स का कारेकाल पूरा कर रही है मैं आभारी हूँ गेंद्रिय ग्रह मंत्री और भारती जनता पार्टी के रास्टे ध्यक्स आदर्णिय अमिस साजी का जिनोंने समय समय पर सरकार बनने के पहले संगठन के रूप में उसके बाद संगठन के मुख्या के रूप में और आज ग्रह मंत्री के रूप में जिनका मार्क दरसन सदेव उत्तरप्रदेश के विकास के लिए निरंतर हमें प्राप्त होता है अपनी प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान CM ने कहा कि PM मोदी का आभारी ही क्योंकि उनके मार्क दर्शन में उत्तर प्रदेश सरकार धाई साल का कारेकाल पूरा कर रही है BJP के राष्टिया अध्याक्ष्य और ग्रहमंत्री अमिश्याह ने सरकार बनने के बाद समय समय पर अपना सहयोग यूपी को दिया है योगी ने कहा कि टीम वर्ट की वज़ा से उत्तर प्रदेश के परशेफ्षन को बदलने में हम काम्याब हुए प्रदेश के अंदर किसानों को आर्दने प्रदहनमंत्री जी के जो मंसा है कि किसानों की आए को दुगना करना तो किसानों की आए को दुगना करने के लिए लागत को कम करना और उनकी उत्पादन छमता को बढ़ाना इस दिश से तकनीक और तकनीक की दिश से हम लोगों ने प्रदेश के अंदर किर्शी विश्व विज्ञान के अंदर किसानों के साथ जोडने के कभी नो कारियोशना आगे बढ़ाई मुख्यमंत्री ने कहा कि 19 मार्च 2017 में 14 साल के बनवास के बाद प्रदेश में हमारी सरकार बनने के बाद जैसे पी-म मोदी ने सबका साथ सबका विकास की तर्श पर काम किया गाओ और गरीब को केंदर में रखकर सरकार की योजनाओ को धार देनी शुरू की ठीक उसी तरह हमने भी प्रियास किया और आज हमारे सामने प्रियासों का नतीजा है यूपी की सूरत बदल चुकी है प्रदेश भुशाल हो रहा है विकास पत्पर लगातार आगे बढ़ रही योगी सरकार के सामने चुनोथिया भी कम नहीं थी निवेश की दरश्टी से उत्पर प्रिदेश के सामने पहचान का संकट खड़ा हो गया था लेकिन शुशाशन और विकास को लेकर ये धाई साल काफी महत्तपूर रही योगी योगी सरकार ने आज अपना रिपोर्ट कार्ट पेश किया मुख्यमंतरी योगी आदितनात ने कहा कि यूपी में पिछले पंदरा साल से किसान आत्मा हत्या करने के लिए मजबूर था केंदर सरकार की योजना अउतर्प्रदेश में पूरी तरह से लागू नहीं की गई थी तूबे में कोई ऐसी योजना नहीं लागू की गई थी जो किसानों के लिए लाबकारी हूँ योगी सरकार ने फसल रिण माफी के तहर 86 लाख किसानों का कर्द माफ थिया शेहरों में 24 घंटे और ग्रामीन अलाकों में 18 घंटे बिजली उपलब्ध करवाई के उत्तर प्रदेश में 1.9 करोड बिजली कनेक्शन उपलब्ध करवाई के सिच्छा की द्रश्टी से 24 नए पॉलिटेक्निक कॉलेज खोले के 193 इंटर कॉलेज की स्थापना की उत्तर प्रदेश में दकेती की घंटनाओं में 54 फीजदी की कमी आई हत्या के मामलों में 15 फीजदी और लूट की घंटनाओं में 43 फीजदी की कमी आई अपहंड के मामलों में 30 फीजदी और बलवा की घंटनाओं में 38 फीजदी की कमी आई निवेश के लिए योगी सरकार ने इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया प्रियागराज का महाकुम भी योगी सरकार की बड़ी उपलब्धियों में शुबार है यूपी सरकार के धाई साल के कारिकाल पर प्रेस कॉनफरेंस करते हुए सीएम योगी ने किताब का विमोचन भी किया साथी सरकार की ओर से दिखाई गई डॉक्यूमेंटरी में विकासकारियों की जलग भी देखने को बिली डॉक्यूमेंटरी फिल्म में पूर्वांचल एक्सप्रेस वे से लेकर बुंदेल खंड एक्सप्रेस ते तक का जिक्र किया गया योगी सरकार के दौरान लखनों मुहुए इन्वेस्टर समिट की भी इसमें जलक देखने को मिली यूपी में दो लाग से जादा सरकारी भर्तियों का दावा किया गया सरकार की ओर से अयुध्या में दीपोस्तव और मत्रुआ में जनमास्टमी के पर्व की धूम और सरकारी विवस्थाओं का भी इस फिल्म में जिक्र देखने को मिली इस डॉक्यूमेंटरी फिल्म में इलहबाद में आयजुथ हुए महाकुम्भ और वारणसी में आयजुथ हुए भारतिये प्रवासी दिवस के सफल आयोजन को भी सरकार की उपलब्धियों में शुमार किया गया और एक छोड़ा सब ब्रेक ले रहे फॉरन लोटते हैं अब ब्रेक्ट लागू होने के बाद अब इसका विरोध देखने को मिला और जिसमें सबसेज़ जादा गर बात करें तो आज देश इराजा ने दिल्ली में एक दिन के हर्ताल का अवान किया गया सिर्फ दिल्ली ही नहीं बलकि पूरे NCR में इसका आसर देखने को मिला हर्ताल का अवान United Front of Transport Association ने किया जिस वज़े से हर्ताल की वज़े से दिल्ली NCR के लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा देशभर्मन नए मोटर विकल एक्ट लागू किये जाने के बाद से लगातार हो रही भारी भरकम चालान को लेकर All India Transport Association सड़क पर उतर आया जिसको लेकर दिल्ली NCR में चक्का जाम कर दिया और एक दिन के हर्ताल घोशित कर दी नए मोटर विकल एक्ट के विरोध में सभी तरह की बसों, टैक्सियों, आटो रिक्षा को चलाने नहीं दिया गया खर्ताल क्यों की गई इसको लेकर ड्राइवर्स ने अपनी परिशानियां भी बताई सरकार से मांग यही करते हैं, गरीब आदमी को देखते हुए हर फैसला किया जाए, उनको परिशान ही ना हो, परिशान ना किया जाए खर्ताल में करीब 51 संगठन के करमचारियों ने हिस्सा लिया, किसी भी तरह की ऑटो टैक्सी को चलने नहीं दिया गया, जिसने भी सवारी को ले जाने की कोशिश की उसे भी रोक दिया गया, जिस वज़े से लोगों को परिशानी हुई और वो इधर उधर भटकते रहे, कई लोग तो बस टेंड पर ही बैचे वे नजर आ है, क्या कारण बता रहे हैं? तो पूने से आई हूँ और डेली में ही जाना है कहीं, न्यू मोटर वीकल एक लागू होने के बाद सही लगाता और जो लोगों के चालान थे, वो काटे जा रहे थे और इस से कही न कहीं जो ज़्यादा प्रभावित हो रहे थे, वो कॉमर्सल वहां के जो चालक थे, वो प पूरी तरह से हर्ताल की हुई है, जिससे कहीं न कहीं लोगों को परिशानी का भी सामना करना पढ़ रहा है, वहीं हमने जब ओटो चालकों से बात की तो उनका साफ कहना है कि जो चालान काटे जा रहे हैं 20-30,000 रुपे, उससे कहीं न कहीं जो आम ओटो चालक है, उसके लेकर वाहन चालकों का विरोध उग्र भी हुआ, उन्होंने जम कर सड़कों पर प्रधर्शन किया, दिली में हर्ताल का असर नजर भी आया और लोगों को परिशानिया भी हुई, दरसल दिली में 90,000 से जादा आटो और करीब 10,000 काली पीनी टैक्सियां चलती हैं, आटो ट फटफट सेवा 141 मेक्सी कैप चलती है, इस हर्ताल का असर इन गाडियों पर भी नजर आया, ये गाडियां जादातर बाहरी दिली और ग्रामेर इलाकों में चलती है और लास्ट माइल कनेक्टिविटी के लिए काफी एहम है, परिशानी से बचने के लिए कई स्कूल ने ब पूशना की गई, हर्ताल की मद्नजर बस और आटो चलाने वालों का दर्द भी चलता अगर उसका हजार से दो हजार चलान हो जाता है, अब बताओ आप की आठ सो कमा रहा है, तो ओ क्यूं गारी चलाएगा? इसके वज़ासे बहुत काफी परसानी हो रही है. पहले यह नियम लगाने से पहले उसको ट्रेनिंग करवाना चाहिए। इसको एक महीन है पहले नोट बंदी जैसे अचानक ही हो गया। तो लगातार सरकार से यही डिमांड है कि जो टेक्सी चालाग पूरे दिन में भाडली 500 से यहां हजार रुपे कमाता है, वो 5000 का चालाण कैसे दे पाएगा? कैमरामेन मनीश के साथ अनन्य तिवारी जनतंद रिखी गए. तो नया मोटर विकल अक्टर के डिमों को लेकर रांस्पोर्टर्स की हर्ताल का असर नौइडा, ग्रिटर नौइडा में देखने को मिला है, जाधा तर स्कूल बंद रहे, कैब और टेक्सी बंद होने के बज़े से लोगों को परिशानी उठानी पड़ी. नया मोटर विकल अक्ट लागू होने के बाद से ही लोगों में नियम तोड़ने को लेकर भले ही डर पैदा हुआ हो, लेकिन दूसरी तरफ इस बात का गुस्सा भी है, कि वो भारी भरकम चालान को भरें के कैसे? गुसा फुटा तो हर्ताल कर दी और ट्रांस्पोर्टर के अलावा सभी प्राइवेट वाहन चालकों ने भी इस हर्ताल में हिस्सा लिया. मोटर विकल अक्ट 2019 को संसद ने पिछले सत्र में पारित किया और ये एक सितंबर से प्रभावी हो गया. जुर्मानी की राशी इतनी जादा है कि इसी सफताह एक ट्रक चालक और उसके माली को ओवर लोडिंग और कुछ अन्य नियमों के उलंगन पर ओडिशा से 6 लाग तो दिल्ली में 2 लाग रुपे का जुर्माना भरना पड़ा. केंद्री परिवहन मंत्री नितिन गटकरी ने जुर्मानी की राशी में बढ़ोत्री का मजबूती से बचाव करते वे कहा कि देश में हर साल सड़क दुरगहटनाओं में कई लोगों की मौत हो जाती है. इसलिए इस अधिनियम का उदेश वाहन चालकों को यातायत नियमों का उल्लंगन करने से रोकना है. हाला कि गुजराद, पश्चिम्बंगाल और उत्राखन जैसे राज्यों में नए कानून को लागू नहीं करने का फैसला किया. वही महराष्ट ने केंद्र से जुर्मानी की राश्यों पर दोबारा विचार करने का आग्रे किया और कई राज्यों ने तो ये कहते वे से लागू न करने का निड़े लिया जिससे जनता पर अनुचित भार पड़ेगा. ऐसे में लोगों का कहना है कि जब दूसरे राज्यों इस कानून को लागू नहीं कर रहे हैं तो फिर दिली NCR में क्यों लागू हो रहा है और अगर हो भी रहा है तो इसमें राहत क्यों नहीं है? नौइडा में ट्रांस्पोर्टरों की हर्ताल का असर देखने को मिला और हर्ताल को देखते वे नौइडा ग्रेटर नौइडा के ज़्यादा तर स्कूल बंद रहे हाला कि जिन स्कूलों में परिखशाएं चल रही थी वहीं छात्रों को बुलाया गया ट्रांस्पोर्टरों की इस हर्ताल को खैब, बस ट्रांस्पोर्ट, डंपर यूनियन, क्रेन यूनियन समेथ 51 संगठनों ने अपना समर्थन दिया सडकों पर व्यावसाईक वाहन नदारत रहे जो इस हर्ताल में शामिल नहीं हुए उनको रोका गया और सवार्यों को उतारा गया साथ ही जगए जगए टक्सी वालों ने जम लगा दिया सब्सक्राइब कर दोनों केंदे सरकार से और आजी सरकार से हम ये रुकेष्ट करते हैं कि हमारे टेक्सी वालों का जो शोशन हो रहा है उस पर ध्यान दिये जाए ये टेक्ट बताईए कि एक ड्राइबर के उपर करने के बाद ये तीन हजार रुपे हर मंत लेने के लिए इनो लेन रोटीस बिज़े हैं हमारे पास हम तीन हजार रुपे कहां से दें एक एक आटो टेक्सी बस इनके पास कमाई नहीं जुर्माना बढ़ा दिया गया जाता है उसको हर बार पीशा जाता है ना तो दिल्ली सरकार इस मामले में ध्यान दे रही है उना इके इंदर सकार दें अब बात तो जो जुर्माने हो वो हमारे भी की जा रहे हैं डाइबर के भी की जा रहे हैं डाइबर का 20,000 का जुर्माना होता है उसको भी मुझे ही भरना है मेरा जुर्माना जो हता हुँ मुझे ही भरना है अर्थाल कोई अमने जंता को परिसान करने के लिए नहीं रखी यह बारी जो जुर्मानी रख रहे हैं 20,000, 30,000, 40,000 जुर्माना तो इसके विरोध जुर्मानों के विरोध में हमने यह अर्थाल करें एक दिन की संक्यते दुर्था अर्थाली एस्वोशेशन के मताविक भारी भरकम चालान से ट्रांस्पोर्टरों की कमट तूट चुकी है इस के साथ इट्रांस्पोर्टर पहले से ही मंदी की मार जेल रहे हैं और चालान बढ़ने से व्यापार बंदी के कगार पर है जिसका असर आफिस टाइम पे जाने वाले लोगों को देलना पड़ रहा है। सुबह का समय जो आफिस जाने वाले लोगों है उनको करीब एक से डेड़ घंटा इंतजार करना पड़ रहा है। आटो से लेके बस और कैब जाहे और नौडा में नहीं चल रही है। जिसका असर नौडा में देखने को मिल रहा है।